हेलो स्टूडेंट, क्लास टेन से कुछ जो फर्स्ट चैप्टर है रियल नंबर, उससे कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो एग्जाम में आते रहता है, तो इसको देखेंगे हम लोग। Use Euclid's division algorithm to find the HCF of 135 and 225, यानी कि इन दोनों नंबर्स का 135 एंड 225 का एचसीएफ फाइंड आउट करना है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम मेथड का यूज करके, जिसका आप लोग आइडिया या इस मेथड का यूज करके एचसीएफ निकालना जान चुके हैं। मेन हम लोग को इसमें नेक्स्ट पार्ट है उस पर ध्यान फोकस करना है। कह रहा है एक्सप्रेस इट, यानी कि 135 और 225 का जो एचसीएफ होगा उसी के लिए ये इट वर्ड, वर्ड यूज कर रहा है। तो उन दोनों नंबर्स का जो एचसीएफ होगा उस एचसीएफ को कह रहा है कि आप एक्सप्रेस कीजिए as a linear combination of 135 and 225। अब रही बात कि 135 और 225 का लीनियर कॉम्बिनेशन का क्या सेंस हुआ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो आप लोग टर्म्स यहाँ देख रहे हैं 135 m प्लस 225 n, ये क्या है? This is the linear combination of 135 m, uh, 135 और 225, ये लीनियर कॉम्बिनेशन है। कोई जैसे आपसे कहे कि 5 और 7 का लीनियर कॉम्बिनेशन, तो आप ऐसे लिख सकते हैं five x plus seven Y. कोई कह सकता है आपसे कि 9 और 10 का लीनियर कॉम्बिनेशन, तो आप nine m plus ten n लिख सकते हैं। यहाँ पर एम और एम और एन एज ए वेरिएबल है जिसका पावर 1 होना चाहिए, और यहाँ पे इंटीजर्स को इंडिकेट कर रहा है, एक्स वाई भी लिख सकते हैं आप। तो ये सब क्या है, 5 और 7 का लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ 135 और 225 का आप मतलब समझ गए होंगे। इस क्वेश्चन को ऐसे भी लिखा जा सकता है, कहेगा express the HCF of 135 and 225, यानी कि 135 और 225 के एचसीएफ को आपको एक्सप्रेस करना है इस फॉर्म में। इस फॉर्म का मतलब आप समझ रहे हैं 135 एम प्लस 225 एन। इसको आप लैंग्वेज में क्या लिख सकते हैं कि express in the form of linear combination of 135 m and 225, uh, 225। तो आप उसको लीनियर कॉम्बिनेशन भी कह सकते हैं जो लैंग्वेज में इस तरह से, या तो फिर आप ऐसे लिख सकते हैं। इसी क्वेश्चन को ऐसे भी दिया जा सकता है, 45 is equal to 135 m plus 225 n, और कहेगा आपसे कि find the value of m n where m n are integers, यानी आपको समझिए कि एक तरह का इक्वेशन है, इस एम एन की जगह एक्स और वाई भी हो सकता है, और कहेगा कि आपसे वैल्यू निकालिए, linear equation in two variable है, लेकिन यहाँ पे बस कंडीशन ये होगा कि जो आप एम और एन का जो वैल्यू निकालेंगे वह इंटीजर्स होना चाहिए। ऐसे इक्वेशन को डायोफेंटाइन इक्वेशन भी कहा जाता है। ऐसे इक्वेशन का जब भी सॉल्यूशन निकालने जाएँगे तो इसी की तरह निकालेंगे, जैसे ऊपर में क्वेश्चन है उसी तरह से हम लोग इसके सॉल्यूशन के लिए भी सॉल्व करेंगे, इसीलिए इसको भी हमने यहाँ मेंशन कर दिया है। एक बात और ध्यान रखेंगे, जब भी यहाँ पे सॉल्यूशन एज ए इंटीजर्स के रूप में आपसे पूछा जाएगा तो आप ये कंफर्म कर लेंगे कि ये दोनों नंबर्स का यहाँ पे एचसीएफ होना चाहिए या एचसीएफ का मल्टीपल होना चाहिए। जैसे यहाँ पे मान लीजिए दोनों का एचसीएफ 45 है तो यहाँ 45 होना चाहिए या तो 45 का मल्टीपल होना चाहिए। जैसे 90 हो सकता है और उसके ऊपर और भी नंबर हो सकता है, 135 हो सकता है, यानी 45 का मल्टीपल होना चाहिए, तो ही उसका इंटीजर्स आप उसका सॉल्यूशन एज ए इंटीजर्स के रूप में निकाल सकते हैं। चलिए अब हम लोग जानेंगे कि सबसे पहले इन सभी क्वेश्चन का जो भी आप लोग नेक्स्ट पार्ट में देख रहे हैं, इसका ये जो सेकेंड पार्ट का क्वेश्चन है, इस सभी क्वेश्चनों का आंसर देने के लिए आपको सबसे पहले आपको एचसीएफ निकालना होगा, वो भी यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिदम मेथड का यूज़ करके, तो ही हम लोग इसको एचसीएफ को, इसके एचसीएफ को एक्सप्रेस कर पाएँगे हम लोग इस फॉर्म में। तो आप लोग सबसे पहले क्या करेंगे, 135 और 225 में आप लोग को पहले बतलाया गया है कि 225 यहाँ बड़ा है और 135 जो है छोटा है। तो इससे आप क्या कर लेंगे, अब यहाँ से आप एचसीएफ निकाल लेंगे। एचसीएफ निकालने के लिए मैंने बतलाया था जो बड़ा होगा यहाँ पे डिविडेंड, जो छोटा होगा डिवाइजर बनेगा, और फिर यहाँ पे जो यूक्लिड डिवीजन लेमा का जो प्रोसेस है स्टेप वाइज आप लोग ऐसे यहाँ पे लिख लेंगे, जो पहले आप लोग पढ़ चुके हैं, इसलिए इसमें अब ज़्यादा वक्त नहीं देना चाह रहे हैं। यहाँ रिमाइंडर जीरो होगा तो एच सी एफ फोर्टी फाइव, और इसी को यहाँ पे आप ये रफ को यहाँ पे अपना लिख लेंगे स्टेप वाइज, जो देख रहे हैं स्टेप वन हुआ ये वाला, और यहाँ से आपका ये स्टेप टू हो गया, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, और ये हो गया फिर dividend is equal to divisor into quotient plus remainder, ये स्टेप थ्री हो गया। और जैसे ही यहाँ रिमाइंडर जीरो आता था आप H C F forty five, यहाँ भी रिमाइंडर जीरो आया, रिमाइंडर is zero, तो आपका H C F two hundred twenty five one thirty five का कितना आ गया फोर्टी फाइव। तो इसके बाद से हम लोग को समझना है कि उसके एच सी एफ को कैसे एक्सप्रेस करेंगे। तो जहाँ पे रिमाइंडर जीरो आ रहा है देख सकते हैं, ये जो सबसे लास्ट स्टेप होगा उस लास्ट स्टेप को छोड़ देंगे और उसके ऊपर जितने भी स्टेप आएंगे उसको आप नेमिंग देंगे एज ए इक्वेशन के फॉर्म में। जैसे इसको हम लोगों ने फर्स्ट इक्वेशन नाम दिया और इसका सेकंड इक्वेशन, और जो लास्ट स्टेप है उसका कोई इक्वेशन नाम नहीं देना, उसको छोड़ देना है। तो आपको मालूम होना चाहिए कि इन दोनों का जो एच सी एफ आया है 45 आया है, तो इस 45 को ही ना एक्सप्रेस करना है। तो आप इक्वेशन सेकंड में देखिए 45 दिख रहा है आपको, तो यहाँ से आप 45 को एक्सप्रेस लिखेंगे। तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप लोग, देख सकते हैं यहाँ पे जो आप देख रहे हैं 45, यहाँ पे 45 है, तो इस 45 को कैसे एक्सप्रेस करेंगे, तो इस 45 को आप लोग यहाँ लिखे now from equation second, यानी अब हमको एच सी एफ है जो सेकेंड स्टेप से चलना है, ये नीचे से जो फर्स्ट स्टेप होगा लास्ट स्टेप उसको छोड़ देंगे और यहाँ से हम लोग चलेंगे। तो ये 45 जो आप देख रहे हैं, तो 45 को क्या लिखेंगे, तो 45 को एज ए ट्रांसफर करेंगे तो ये 90 इंटू वन इधर आएगा, तो 135 अपने जगह पर है और 90 इंटू वन देख रहे हैं जो इधर ट्रांसफ़र होगा तो 90 इंटू वन इधर ट्रांसफ़र होगा तो क्या होगा, माइनस में आ जाएगा, बस प्लस में है तो 90 इंटू वन। अब ठीक इसको ऊपर वाले स्टेप में देखिए, इसको ऊपर वाले स्टेप क्या दिखाई दे रहा है आपको, 90 दिखाई दे रहा है। तो अब 90 दिखाई दे रहा है तो अब आपको क्या करना होगा, अब आपको क्या करना होगा, तो 90 को 90 का जो भी वैल्यू होगा उस वैल्यू को हम लोग क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे। जैसे यहाँ देख सकते हैं लिखे हुए हैं कि रिप्लेस 90, यानी कि हम लोग क्या करेंगे, 90 को अब रिप्लेस करेंगे। और किस इक्वेशन का यूज करके, तो using the equation first, second का यूज हो चुका था फर्स्ट, तो 90 को रिप्लेस करके क्या लिखेंगे हम लोग, तो ये 225 अपने जगह पर रहेगा, देख सकते हैं 45 अपने जगह पर है, is equal to 135 minus भी अपने जगह पर है, बस 90 को हटाना है। तो 90 को क्या लिख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से 90 को क्या लिख सकते हैं, तो 225 है अपने जगह पर, 135 इंटू वन को इधर ट्रांसफर कर दिए तो ये माइनस में आ जाएगा। तो ये क्या हो गया 225, देख सकते हैं यहाँ वैल्यू, और ये वैल्यू जो आया इधर आएगा तो क्या हो जाएगा आपका माइनस में। तो यहाँ माइनस अपने जगह पर रहा, 90 का वैल्यू यहाँ रिप्लेस करके लिख दिया और इसको ब्रैकेट से घेर दीजिएगा, यहाँ इंटू है तो इंटू और यहाँ वन है तो वन। अब हम लोग इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे, इसलिए कि अब ऊपर में कोई भी इक्वेशन नहीं है, यानी कि इक्वेशन खत्म, आपका वर्क भी यहाँ पे खत्म हो जाएगा। तो हम लोग ये 45 लिख दिए, 135 लिख दिए और 225 में इंटू वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटू वन हो गया और यहाँ आगे माइनस है तो माइनस से मल्टीप्लाई होगा। फिर यहाँ माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका, प्लस हो जाएगा। और फिर यहाँ 135 है, यहाँ 1 में 1 से मल्टीप्लाई किए, यहाँ पे मल्टीप्लाई करके पूरा नहीं लिखिएगा, ऐसे ही लिखिएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे 135 एक यहाँ भी है और 135 यहाँ भी है, तो 135 यहाँ पे इन दोनों को एक जगह हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, अगर मान लीजिए आपका यहाँ पे वैल्यू जो देख रहे हैं, यहाँ पे वैल्यू मान लीजिए कि 135 है और फिर कितना है आपका 135 इंटू वन है, तो 135 कॉमन ले लिए तो 1 प्लस वन कितना हो गया 135 इंटू टू। तो हम लोग यहाँ पे जब सॉल्व किए 135 को और फिर 135 इंटू वन को, तो क्या हुआ 135 इंटू टू। और आप इसको लिख सकते हैं ऐसे 225 इंटू माइनस वन। तो आपका यहाँ वैल्यू देख सकते हैं 45 रहेगा, 135 और इस 2 की जगह हम लोग m लिख दिए और 225 और n की जगह क्या लिख दिए हम लोग माइनस वन की जगह n लिख दिए। तो यही हुआ आपका 135 और 225 का जो एच सी एफ था, उस एच सी एफ का ये लीनियर कॉम्बिनेशन हुआ 135 का और 225 का। और यहाँ पे जो इसमें ये जो आंसर आप लोग का डिमांड कर रहा था कि 45 जब होगा, हम बोले थे इन दोनों का जब एच सी एफ होगा, इन दोनों नंबरों का जब एच सी एफ यहाँ पे 45 होगा दोनों नंबरों का जो एच सी एफ होगा, तो यहाँ पे आपसे जब कहे कि एम एन का वैल्यू निकालिए तो उसका भी हम लोग ऐसे ही सॉल्व करेंगे, तो ऐसे ही सॉल्व करेंगे। और यहाँ पर एम का वैल्यू क्या आया था आपका टू, और यहाँ एन की जगह क्या है माइनस वन, तो एम का वैल्यू टू हो गया और एन का वैल्यू माइनस वन हो गया। तो इस तरह से आप लोग इसमें इस क्वेश्चन का भी क्या हो गया आंसर हो गया। और ये हुआ उसका एक्सप्रेशन यहाँ तक। और ये यहाँ पे एम का वैल्यू टू लिख देंगे और लास्ट में एन का वैल्यू, एन का वैल्यू जो है आपको एन का वैल्यू जो है आपका एम का वैल्यू टू लिख देंगे और फिर एन का वैल्यू जो होगा वो आपका माइनस वन लिख देंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। थैंक्स।